अक्सर DIY का नाम सुनते ही ना हम सोचते हैं कि बहुत मेहनत भरा काम होगा, छोड़ो। पर अगर आप Jugaadu Besty या Wasty Besty का हिस्सा हैं तो आपको पता होगा कि मेरे सारे DIY लगभग फ्री ऑफ कॉस्ट और इतने आसान जिनको आप क्या आपके बच्चे भी कर सकते हैं। नमस्कार, Jugaadu Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत एक आज फिर से आसान सी DIY के साथ। जितना आसान उतना ही नया। और एक बार फिर से मैं आपसे यही कहूँगी कि ये DIY न तो आपने कभी देखा होगा न सुना होगा, हाँ सोचा हो सकता है कि आपने सोचा हो। और आज का ये video मैं डेडिकेट करना चाहूँगी अपनी रीना बहन को, जिन्होंने फरमाइश करी थी कि जो हमारे कपड़ों की पैकिंग में इस तरह के ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन आते हैं उनका क्या करें। ये बहुत बड़े-बड़े चैलेंजेस देती हैं मेरी बहनें। अब मैं भी सोच रही थी कि इस तरह की ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन का क्या करूँ। हालांकि जो कपड़ों की पैकिंग में जो कागज़ आता है, शर्टों की पैकिंग में, उसका तो मैंने इस्तेमाल किया हुआ है, आप लोगों ने video देखा भी होगा, पर इस तरह की ट्रांसपेरेंट पन्नी का इस्तेमाल नहीं किया था। और जब मैं कहती हूँ कि भाई बहुत मुश्किल सवाल है तो उनका जवाब होता है कि आपके लिए मुश्किल है। अब जब इतना बड़ा चैलेंज दे दिया तो पूरा तो करना ही करना है। ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन और तो कोई मुझे मिल नहीं रहा था, फ़िलहाल तो कपड़े ख़रीदे नहीं हैं बहुत दिन से। कुछ ये सॉक्स पड़े थे नए, तो सॉक्स का मैं ये निकालती हूँ अपना पॉलीथिन। ट्रांसपेरेंट है, छोटा हो या हो बड़ा, आपको सिर्फ मैं आइडिया दे रही हूँ, आप साइज अपने हिसाब से चुन सकते हैं। चार सॉक्स थे, चारों का मैंने निकाल लिया। अब ऊपर का पोर्शन थोड़ा सा स्टिकी है काम करने में, ये थोड़ा सा परेशानी करेगा, तो स्टिकी वाला पोर्शन मैंने काट के निकाल दिया। अब चार मेरे हाथ में हो गए। कुछ मैंने यहाँ पर लिए पेपर नैपकिन्स, सबके घर में होंगे, पर अगर आपके, आपको ऐसा लगता है कि कुछ डिजाइनर नहीं है, उस पर कोई डिज़ाइन नहीं बनी, प्लेन है, तो आप कोई भी अपना ये जो गिफ्ट रैप करने के लिए जो पेपर आप लोग ख़रीदते होंगे ना, वो पेपर ले सकते हैं, या और कोई भी कलर्ड आपके पास कोई पसंदीदा पेपर पड़ा है वो आप ले सकते हैं। और जिस साइज़ का मेरे पास ये अपना पॉलीथीन है सॉक्स की पैकिंग वाला, उसी साइज़ का ये मैं अपना काट रही हूँ कागज़ का पीस, है ना। तो ये सारी डिज़ाइन आप चुनेंगे अपनी पसंद के हिसाब से। अब ये नैपकिन मेरा डबल प्लाई का है, पर मैं इसको काट के अलग नहीं करूँगी, बस इसी में जो पॉलीथीन है उसी के साइज़ का मैं फोल्ड कर दूँगी। थोड़ा थिकनेस होगी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अच्छा लगेगा। उतना नैपकिन काट के वैसे ही वेस्ट होगा, इससे अच्छा इसी में मैं फोल्ड कर देती हूँ। अब इस पैकिंग के अंदर मैं डालूँगी इसको।
चूँकि नैपकिन्स हैं, और एक और बात, ये जो प्रिंट आप यहाँ पर देख रहे हैं ना ब्लैक कलर का, तो जो हमारा नैपकिन का सीधा फ्रंट वाला पोर्शन है, तो आप ऐसे डालेंगे कि जो पॉलीथीन में जो प्रिंट है वो पीछे बैक साइड में रहे। ये देखिए, आपको नैपकिन चूँकि सॉफ्ट है, अंदर डालने में दिक्कत हो रही है, तो बहुत आसानी के साथ आप डाल पाएंगे। बस आप जाइए, एक स्केल लेके आइए, स्केल की मदद से ये सट से अंदर चला जाएगा, है ना। छोटे छोटे से काम होते हैं जिनको आप अगर इस तरह से करते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती है। स्केल की मदद से बिल्कुल सीधा सा नैपकिन मेरा चला गया, जबकि बहुत सॉफ्ट होता है, थोड़ा सा डालने में दिक्कत होती। इसी तरह से दूसरे में मैं मैंने अपना ये जो गिफ्ट रैप वाला पेपर काटा था वो मैंने डाल लिया। तो यहाँ पर मेरे पास एक और डिज़ाइन तैयार हो गया, है ना। था ना आसान। चलिए भाई, दो तो तैयार हो गए, बाकी के दोनों और तैयार कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैं एक नैपकिन के दो पीस काट लूँगी। नीचे से इसमें भी डबल प्लाई का है तो ये भी डबल हो गया, तो अपना काम हो जाएगा। अब यहाँ पर मेरे पास चार हो गए। अब क्या करेंगे, बस इसके बाद हमें चाहिए होगा थोड़ा सा सेलो टेप। टेप आपके पास अगर डबल साइडेड है वो ले सकते हैं, या सेलो टेप भी काम करेगा। अच्छा, इसके पहले भी कुछ DIYs में मैंने सेलो टेप जब भी इस्तेमाल किया है तो कुछ बहनों के सवाल आए कि सेलो टेप उखड़ जाएगा, पर नहीं। अपनी जिन DIY में मैंने तीन साल पहले लगाया था सेलो टेप, वो अभी तक मेरा लगा हुआ है। और मेरे ख्याल से सेलो टेप इतनी कोई महंगी चीज़ नहीं है। अगर आपको लगता है कि निकल रहा है तो वहाँ पर थोड़ा सा लेके और लगा दीजिए। इसी सेलो टेप को मैंने डबल साइडेड टेप की तरह बनाया। आपने शायद देखा होगा कि मैंने कैसे बनाया। बस एक टेप को उसका जो चिपचिपा सा जो पोर्शन होता है उसको हम लोग दोनों साइड रखेंगे तो हमारा बन जाता है डबल साइडेड। बस अब ये नैपकिन मैंने चिपका दिया अपने इस कंटेनर के ऊपर। अब आप बताइए इसमें क्या मुश्किल था, बहुत आसान था ना। दूसरे में मैं रैप कर लेती हूँ अपना दूसरा। इसी तरह से आपको जो भी डिज़ाइन पसंद आते हैं ना, अपने पसंदीदा डिज़ाइन में आप अपने ढेर सारे कंटेनर्स बना सकते हैं। और इस तरह की ये प्लास्टिक के डिब्बे तो अनगिनत किचन में पड़े ही रहते हैं। आप इनको बनाइए, आप अपने किचन में इस्तेमाल करिए, अपने ऑर्गेनाइजर्स बनाइए, बच्चों की टेबल पे बहुत सारा सामान बिखरा पड़ा है तो वहाँ पर इस्तेमाल करने के लिए रख सकते हैं। यानी कि ये हो जाते हैं हमारे मल्टीपर्पज़।
अब एक ये लंबा है तो लंबे वाले के लिए ये दो पीस मैंने बनाए थे, चूँकि जैसा कि मैंने पीछे बताया कि मेरे पास ये सॉक्स के पॉलीथिन थे तो ये उतने चौड़े नहीं थे। यहाँ पर अगर आपके पास शर्ट का है या टी शर्ट का है, साड़ी का है, सूट का है, तो आपके पास बड़ा सा पॉलीथिन होगा तो आपको ये छोटे छोटे से कट पीस में करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चूँकि मेरे पास बड़ा नहीं है इसलिए मुझे दो पीस यहाँ पर जोड़ने पड़ेंगे। आप जब इस्तेमाल करेंगे तो आपके पास जाहिर है कि अपने साइज के भी पड़े होंगे। दोनों पीस जुड़ गए। अब आप देखिए, अब चूँकि ये कंटेनर काफ़ी लंबा है, थोड़ा सा पोर्शन नीचे से छूट गया है जो नैपकिन कवर नहीं कर पाया, तो यहाँ पर मैं लगा दूँगी थोड़ी सी सुतली, तो थोड़ा सा लुक भी और इन्हेंस हो जाएगा और साथ ही साथ अपना जो कंटेनर दिख रहा है वो भी छिप जाएगा। बस इसी तरह से मैं लगा दूंगी अपना थोड़ी सी सुतली ऊपर के साइड भी। थोड़े थोड़े से फेर बदल करने से उनमें कुछ नयापन आता है और ये सब कुछ आप अपनी सुविधा के अनुसार कर सकते हैं। आपके पास सुतली नहीं है तो और कोई कलर्ड धागा पड़ा है वो चिपका सकते हैं। और यहाँ पर अपने तीन कंटेनर्स तैयार हो जाते हैं। आपको पेंटिंग नहीं आती, आपको ड्राइंग नहीं आती, आपको कलर्स पे खर्चा करने की ज़रूरत क्या है, आप इस तरह से सजाइए ना। अब इनमें आपका पानी पड़ेगा तो भी ख़राब नहीं होंगे, खूबसूरत तो इतने कि आप देख ही रहे हैं। ना तो कलर्स ख़राब होने का डर और ना ही आपकी मेहनत का डर। लगा दीजिए पौधे, मैंने लगा दिया पानी में अपना सिंगोनियम, है ना। तो अब आपको कैसे लगे ये तो आप ही बताएंगे, पर मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह के फ्री के ऑर्गेनाइजर्स आप ढेर सारे बनाएंगे अपने किचन के लिए, अपने गार्डन के लिए, या कहीं पर भी जहाँ पर आप रखना चाहते हैं। अब आपकी बारी है video को लाइक करने की, और इस तरह के फ्री के जुगाड़ आप लोग शेयर ज़रूर किया करिए। ये नहीं कि आपने video देख लिया, आपकी ज़रूरत पूरी हो गई, अरे भाई अगलों की भी ज़रूरत पूरी करेंगे तभी तो बात बनेगी ना। video को शेयर ज़रूर किया करिए। चैनल के हिस्सा नहीं बने तो बन के जाइए भाई, ढेर सारे फ्री के जुगाड़ किसको नहीं पसंद होंगे। तो जल्दी से घंटी बजाइए, ऑल का बटन दबाइए और इंतज़ार करिए किसी अगले जुगाड़ का। धन्यवाद।